हलो गाइज वो कम बैक टो मैं चैनल टेग्राफर सो यह है मेरे समसांग गलाक्सी नोट 10 प्लस एक्षणॉस वारेंट एन गाइज इसमें में मुस्का रहो वनुवाइज 3.0 ओफिशिल अपडेट विट एंडॉड 11 एन गाइज पर्टिकुलरी इस दुरू में मैं आपको कु स्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा आप चाहें तो वह थ्री वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए फिलाल के लिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस वह सबसे पहले फीचर है वह डबल टब टू अन्लॉक अलॉक तो यह जो फीचर है यह बहुत पहले ही दूसरे चो कमपनी से उनमें दिया गया था लेकिन सैंसंग में फाइनल यह आपर दिया गया है सो देख के बहुत अच्छा लग रहा है सो आपको स्क्रीन पे किसी भी जागर पर आपको डबल टप करना है तो आपने जो फोन है वो लॉक हो जाता है और यहाँ पर जो लॉक स्क्रीन पर उनमें आपको डबल टप करना है सो आपका फोन आपको खोल जाता है जो नेक्स्ट फीचर है वह है Message Recycle Bin जो मैं आपको Message पर जाता हूँ जो मैं चाहता हूँ कि यह जो Message है इसको मैं Delete कर दूँ जो मैं इसको Delete कर दिया जो मैं चाहता हूँ कि मुझे वह Message फिर से आपको देखना है जो अभी आप Recycle Bin आपको Feature दिया गया है इससे पहले यह जो Feature था Recycle Bin Message में Particular ले आपको नहीं था लेकिन अभी 1A3.0 Official Update आने के बाद यह जो Feature से आपको यह Provide किया गया है आपको कोई भी Important Message हो और By Chance अगर आप इस Message को Delete कर दिये उसको आप बाद में आपको देख पाएंगे जो नेक्स्ट अप्डेट है वो यह गयst Extreme Power Mode इसको Enable का निकले आपको यह पर Notification Panel पर जाना है यहाँ पर आप देख सकते Power Saving Mode यहाँ पर Option है इससे पहले भी यह पर यह Option था लेकिन Option का जो Layout था वो कुछ Different था यंगर मैं इसको On करता हूं सो आप आप देख पाएंगे instantly यहां पर आपको power mode में on हो जाता है and किसी तरह कोई पर lag या फिर ज्यादा time ने लेता है and मैं अगर चाहता हूँ कि यह जो पूरा power mode है इसको अगर off कर निकले so यहां पर three dot पर आपको आपको sign देख रहा है इसे आपको tap करना है and just यहां पर आपको tap करने turn off power saving mode so जैसे आप करते हो यहां पर आप देख पाएंगे instantly यहां पर जो power saving mode है वो off हो जाता है so यह जो पूरा process है बहुत ही जल्दी जल्दी होता है इससे पहले यह जो process है वो यहां पर कुछ 10 से 20 सेंड लगता था लेकर आभी one 3.0 का official update के बाद यह जो feature है बहुत ही जल्दी यह इंस्टेंटली आपको phone में देखने की मिलता है guys जो next update है वो है Samsung का default browser है उसमें यहां पर आप देख सकते है जो tab है यह जो tab का layout है उसको चेंज कर सकते हो उसके लिए पर आपको 3.0 पर जाना है और आपको जाना है view as और आप देख सकते हैं आप अभी यहां पर list stack and grid है आप तीनों आपको आपर mode दिया गिया है अड़ा साथ में हैंपा जो gesture कर सकते हैं और आपको जो स्क्रॉल आप यूटवर सब्सक्राइब मुझे हैंबर मुझे कोई आप सब्सक्राइब दिखा रहे आप इस त्सक्राविच कोश और बच ओप आप यहांपर ओ आप अप सब्सक्राइब उठेखने में थुरा से रिखने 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 में थुरा से रिख कुछ अपडेट से साथ में आपका वॉल्यूम में भी आप आप देख सकते हैं कि एक जगा पर आपको सब कुछ वॉल्यूम आपको देखने को मिल जाता है यह माइन है थोड़ा से हैं आप देख सकते हैं वह थोड़ा से चेंजेस किया गिया है पहले के तुलना में अभी जो पूरा विंडोज है उसको थोड़ा से बढ़ाया गिया है देखने में काइंड ओफ 3D यहां पर स्टर्क्चर लगता है मुझे अपर लगता है कि छोटा से माइनर इंप्रूब्मेंट है अगर आपके पास मेरे जैसे हैं आपर नोट 10 प्लस डिवाइस है अगर आप चाहते हो कि यहां पर कोई भी मुझे आपर नोट क्रेट करना है सो से फर इग्जेम्पेल यहां पर मैं कुछ भी आप लिखता हूं सब्सक्राइब और यहां पर मुझे आपर युट्यूब वीडियो में साथ में गिए पूरा मुझे करना है तो इस बार जैस्स यहां पर थोड़ा सह माइनर Component है है यहां पर आपको टैप करना है युआ आपको कुछ सिर करना है यहां पर आपको टैप करना है यहां पर देख सकते हैं ह ya युद है कि आपको publicity को वो आपको इसी तरह के छोटे-छोटे जो अपडेट है मुझे आप अच्छा लगा है इसके अलाबा और भी आपडेट से जासे कि आप नोटिफेशन बबल क्या है या फिर यहां पर यह लॉक स्क्रीन के जो वर्ल पर पर है वो भी बहुत अच्छा लगा है आप चाहे तो इन सभी जो फीचर से कैसे आपको इहां पर इनाबल करना है इसके रिएटिफ सब कुछ आप चाहे तो वीडियो देख सकते उसका जो लिंक है आप डेस्क्रिप्स बॉक्स में दे दूँगा आपको फोन कॉल में जाना है उसके बाद आपको जाना है त्री डाट पर शेटिंग्स पर यहां पर देख सकते हैं कॉल बैग्राउंड का एक उप्शन है अगर इसको आप टैप करते हो तो पूरा आपको जो कॉल है उसका बैग्राउंड एंड लेयाउट आप दोनों ही आ यहां पर मुझे क्या कालिंग बैग्राउंड लगाना है सो में कुछ इसी तरीके से अपने जो कॉल का फीचर है वह आपर इन्हांस कर सकता हूं से टास कॉल बैग्राउंड करके तो गैस कुछ इसी है आप थोड़े चोटे चोटे अपडेट मुझे आप लगा है वने 3.0 क जो मैं कंप्लेट अब कोबर किया हूं कि वने 3.0 के साथ अब क्या के नेने फीचर्स मिलता है तो आप चाहे तो उसका जो वीडियो जे उसका आप देख सकते उसका जो लिंक है आप डिस्क्रिप्सिंट बॉक्स में दे दूँगा आप एक बास जरूर देखना तो चलिए क्यांस मिलते हैं किस और वीडियो में तब चलिए गुडबाई एंड टेक क्यार गईज